नमस्कार स्वागत है आप सभी के इंडियन न्यूस में से मातार लक्षिमी की पूझा Sharjana k…" आए। जानते हैं आज के दिन किन राशie वालों को हुगा लाः और किन राशी वालों को रहना होगा. मेश राशी राशी स्वामी आज आकर्शित करेगा आपको लगसरी की तरप और पैसो की तरप साथ ही आज व्यापार में प्रगती से आपको हर्श होगा विध्यार्थियों को आज मांसिक बोच से छुटकारा मिलेगा सायम काल से रात पधनी और पच्चों के साथ आसपास की यात्रा का योग है विवाहिक जीवन भी आज काफिस सुगदायक और आनंद रहेगा प्रिश्यम राशी आपके राशी में मंगल का संचार प्रोधी बन सकता है आपका आज मन भ्रमित हुआ सा रह सकता है चंद्रमा का संचार आज स्वयम के राशी से बारवे भाव में होने से मांसीक रूप से असंतूश का भाव होगा शाम होते होते किसी ऐसी खबर जिसका आपको बेह सबरी से इंतजार था वह आज आपको शुप परिणाम देगा मेहनत से आपकी परिणाम भी अच्छे मिलेंगे खुमने फिरने का मूर्ट बना रहेगा मिधुन राशी आपकी राशी का स्वामी पार्टनर के साथ में गूचर कर रहा है जिसके चलती सारा ध्यान पार्टनर के इर्थ गिर्थी रहेगा आज सीहर के मामले में सतर करें साथी आज खर्ष में कचोती करना बहुत आवश्यक है आज जो भी काम आप करेंगे सरलता से बनेगी इसलिए कुछ प्रोटेक्टिव कारे करें और बहतर होगा व्यर्थ के कार्यों में समय बर्बाद बिलकुल ना करें आज काफी बोल्ट एंड रोलिंग रहेंगे अपने कारे पर एस्थल रहें करक राशी आज आपका राशी स्वामी खुद की राशी से बारवे रहेगा जिसकी बज़े से मन बिचलित रहेगा और किसी मामले में कन्फ्यूस हो सकते हैं लेकिन आज पराकरम व्रिद्धी से इस शत्रूओं का मनोबल गिरेगा बच्चे खेल कूद में नाम कमाएंगे पतनी के हाथ से विनोत करने का प्रयास करेंगे तो अच्छा रहेगा आज जरूरत मंदों की मदद करने से आपको सुकून मिलेगा आज दिन भर में मन में बहुत उतार चुणाओ रहेंगे फिर वे इस से रहना आपके लिए दिन को नॉर्मल कर सकता है सेर आशी आज प्रॉपर्टी का योग का फिर स्ट्रॉंग है खरीदी या बिक्री कर सकते हैं आज व्यपारियों को कोई नया अनुवंध मिलने से हर्श होगा नौकरी पेशा को महत्तपुन जिम्मेदारे मिलने से खुशी होगी आज आपको सांसारिक सुक, संबान, धन व्रद्धी, भाग्य विकास का सुयोग मिलेगा पुराने मित्रों के मिलने से कई आशाओं का संचार होगा नई उर्जा का आगमन होगा और घर में उत्सो जैसा महौल बना रहेगा कन्या राश्य पराकरम से आज भरपूर रहेंगे और आज दिन में काम का भार को जादा अनुभो करेंगे अपने जूनियर से काम निकालने के लिए प्यार से काम निकालना होगा घर में भी सुमती से बातावरन हलका फुलका बनाई रखें तो खुशी-खुशी काम बनेंगे घर की समस्याएं अपने आप हल हो जाएगे आज किसी प्रिय व्यक्ति के स्वास्त को लेकर आप चिंतित हो सकते हैं तुलाराशी आज पैसे और धन के लिए बहुत अच्छा दिन है आज किसी भी मामले में पैसला जल्दबाजी में बिलकुल ना करें तोकि आज का दिन मिला जुला प्रभावाला रहेगा व्यक्ति गत्मत भेदों को व्यवसाइक मामलों के बेच में लाने से हानी हो सकती है रेवी या किसी अन्य निकट के व्यक्ति से कोई कहा सुनी हुई तो उसे बाचीत से सुल्जाय जा सकता है या कहें कि सुल्जाना ही अच्छा रहेगा व्रिशिक राशित आज का दिन राजनेती से जुड़े लोगों के लिए लापकारी रहेगा या पर किसे राजनेतिक पैक्ति से निकटता और दोस्ती होगी और उनके अनुभाव का लाप भी आपको मिल सकेगा विधार्थियों को सला है कि अपना अधिक से अधिक समय ध्यान में लगए आज आपकी अपने साथियों के बीच लोग प्रियता बढ़ेगी पार्टनर के साथ बना कर रखे धनु राशि आपका राशि स्वामी आज से आपकी रुकी हुई हर सफलता को शिखर तक ले चाएगा आज आपके विरोती परास्त होंगे राजनितिक सहयों पी मिलेगा लेकिन वाड़ी पर सयम रखे अन्यथा बाहर बनाए काम विगर सकते हैं रुपए पैसे के लेंदेन में साउधानी बढ़ते कोई भी लापरवाही बड़ा रूप ले सकती है आज धैर इसे काम करेंगे तो सभी काम पूरे होंगे हड़बड़ी में कोई काम ना करें बना नुकसान हो सकता है मगर राशिक आज आपके किसी पुरानी महिला मित्र से मुलाकात होगी और उनसे अकस्माद धन लाब हो सकता है जो कि हर्ष का कारण बनेगा रोजी-रोजगार के दिशा में भी सफलता मिलेगे आज नौकरी के लिए किये गया प्रयास सफल होंगे कारेस्तिल पर आज किसी से उलचने का प्रयास बिलकुल ना करे दिक्कते बढ़ सकती है आज आपको आपके पार्ठर के द्वारा कोई उपहार या सम्मान का लाब राप्त होगा कुम्व राशे आज वारी पर नियंतर रखे शनी का संचार अपनी खुद की राशी में रुके काम वनने शुरू होंगे अपनी उत्तम कारी शैली और मृदु व्यवहार का आज आपको लाब मिलेगा दूसरों से सहयोग लेने में आप सफल होंगे आज आपको संतान पक्ष से कोई खुश खबरी मिलेगे साथ लक्ष्मी जी की कृपा बड़ी मात्रा में धन की बरसात कराईगी जिसके चलते बड़ी एंवेस्टमेंट कर सकते हैं मेन राशिक आज बहुत ही अच्छा दिन रहने वाला है क्योंकि आज किसी मंगल में या धार्मिक आयूजन के विवस्ताओं में व्यस्त रहेंगे पीता या उच्छ अधिकारियों से सराहना मिलेगी आज सुबह से ही भाग दौण बनी रहेगी पार्टनर से काफी मेल जूल बना रहेगा जिसकी वज़र से मन शांत रहेगा सीहत के ध्यान रखे खास कर खुटने का आज मन में बहुत उतल फुतल मची रहेगी शांत रहे अपना मानसिक संतुलन बना कर चले आईए अब जानते हैं आज की अंग राशे इन तारीकों में जन्में लोगों को 6 जन्वरी को मिलेका शुप समचा धनलाब का भी होगा फ्रबल्योग जोतिश शास्त्र की तरह अंग जोतीश रेविजातक के भविश्य स्वभाव और व्यक्तित्व का पता लगता है जिस तरह हर नाम के अनुसार राशी होती है उसी तरह हर नंबर के अनुसार अंग जोतीश में नंबर होते हैं अंग शास्त्र के अनुसार अपने नंबर निकालने के लिए आप अपनी जन्मती थी महिने और वर्ष को एकाई अंग तक चोड़े और तब जो संख्या आएगी वही आपका भाग्यांख होगा उदारन के तौर पर महिने के दो, ग्यारा और बिस्तारी कुजर में लोगों का मुलांग दो होगा आईए अब जानते हैं कैसा होगा आपका दिन अंग एक आपके खर्चों में बढ़ोतरी हो सकती है, असकारण अपना बजट बना कर चलेंगे तो फायदे में रहेंगे आने वाले दिनों में खर्चे बढ़ सकते हैं, अब विवाहे जातकों का विवाह तैह हो सकता है आपकी मेहनत रंग लाएगी, आर्थिक लाप होने की संभावना है, आपका शुब अंखे 9, शुब रंग खुलाबी अंग दो, आज का दिन मिला जुला रहने वाला हो सकता है, धर्मकर्मे के कामों में मन लगेगा अपने खर्चों का आप सही तरीके से प्रबंधन कर पाएंगे, अत्यधी क्रोद भाई बेहन के रिष्टे में दरार डाल सकता है, आपका शुब अंखे 42, शुब रंग खुलाबी अंग तीन, आपके लिए आज का दिन मिला जुला रह सकता है, और सिहर ठीली हो सकती है अंग चार, मन शांत रहेगा, मन की शांती के लिए भगवान का ध्यान करें, या कोई अच्छा कारे करने का प्रयास करें, प्रियर्थ की वस्तूओं में खर्च पिलकुल ना करें, पती पतनी के बिचाप सी ताल में कम रहेगा, आपका शुब अंखे 10, शुब रंग हलका अंग पांच, आज का दिन शुब रहेगा, इससे वास्तु दोश भी दूर होगा, और घर में सुख सम्रिधी का वास होगा, प्रेमी के साथ समय व्यतीत करने का मौका मिल सकता है, विध्यार्थियों के लिए शुब दिन है, वियर्थ की वस्तूओं में खर्च पिलकुल न करें, आपका शुब अंख्या दो और शुब रहा, अंक छे, विवाहित जीवन में अनबन रहेगी, जमें जायदात से फायदा मिलने की पूरी संभावना है, ओपस से आया पून आपके दिन शर्या बदल सकता है, वित्रों से बादशीत करें, मन हलका होगा, आपका शुब अंख्या 25 और शुब रहा, अंक साथ, जूच अरोजा से भरी रहेंगे, अत्यदिक आत्मे विश्वास से बचे रहें, नेनय लेने से पहले जांच ले, आपके रुत्वे से लोग प्रभावित रहेंगे और सम्मान भी मिलेगा, व्यपारिक यात्रा से फायदा होगा, अंक आर्थ, आर्थिक कुन्नती हो सकती है, ओफस के सहकर्मियों से च्छतेत रहें, वोई भी आपके कारे को गलत तरीके से पेश कर सकता है, भविश्य संबंदित योश्ना बनाने में जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, शुब अंक है 5, शुब रंग निला अंक नौ, अस्फुर्ती और गुद्धी के कारण रुके हुए काम आगे बढ़ेंगे, परिवार का सहयोग मिलेगा, प्रॉपर्टी संबंदित कारियों में रुकावट्रे आ सकती है, प्रेमी को खुश करने के लिए अधिक प्रयास करने पड़ सकते हैं, शुब अंक है 9, शुब अंक हलका पीला, आइएव जानते हैं आज का पंचांग, हिंदु पंचांग के अनुसार 6 जनवरी 2003, शुक्रवार, पोश माह के शुक्लपक्ष पूर्णिया ती थी है, जानेंगे सुर्य और चंद्रमा का समय, सुर्योदय होगा सुबर 7 बच के 13 मिनट पर, सुर्य शुक्लपक्ष पूर्णियमा, 6 जनवरी राद 2 बच के 14 मिनट से 7 जनवरी राद 4 बच के 37 मिनट तक, क्रेश्नपक्ष प्रतिपदा, 7 जनवरी राद 4 बच के 37 मिनट से 8 जनवरी सुबर 7 बच के 7 मिनट तक, नचत्र, आध्रा, 5 जनवरी राद 9 बच के 26 मिनट से 7 जनवरी साज़ जन्वरी राद बारा शत्राइब कृ दैनर पृश्च जनवरी राद बारा जानेंगे हम यूग ब्रम पांच जन्वरी सुबह साथ बचके तैस मिनट से छेजन्वरी सुबह आट बचके दस मिनट तक जानेंगे हम अश्रुपकाद राहु सुबह ग्यारा बच के बारा मिनट से दोपहर बारा बच के बतिस मिनट तक यमगंड दोपहर तीन बच के बारा मिनट से शाम चार बच के तिस मिनट तक कुलिक सुबह आट बच के तैर तिस मिनट से सुबह नौ बच के बावन मिनट तक दुर मुहरत, सुबह नौ बच के 21 मिनट से, सुबह 10 बच के 3 मिनट तक फजर्या, दोपहर एक बच के 41 मिनट से, शाम 3 बच के 26 मिनट तक इसे के साथ हम आगे बढ़ेंगे और जानेंगे आपके बागे के बदलते सितारों की दशा को लेकर हमारे विशेश कारिक्रब राशी फल्मे नमस्कार कर दो